तो यार रोमन रेंस हो चुके हैं बैन। इसके अलावा समर स्लैम के अंदर हमें बहुत सारे रिटर्न्स देखने को मिलने वाले हैं। साथ में समर स्लैम के अंदर कौन कौन से मैच हो सकते हैं, इसके ऊपर भी हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना। तो यार पहले बात कर लेते हैं रोमन रेंस के बैन को लेकर के। तो भाई इंडिया में टिकटॉक बैन है बट अदर कंट्रीज में वो चल रहा है और रोमन रेंस भी एक टिकटॉक यूजर हैं। अब होता यह है कि टिकटॉक ने रोमन रेंस के अकाउंट को बैन कर दिया। आप लोग देख सकते हो इस पोस्ट के अंदर ये रोमन रेंस का टिकटॉक अकाउंट है जिसको बैन कर दिया गया है। अब टिकटॉक बैन कर दिया तो यार इंस्टाग्राम पर आ जाओ। खैर बात करते हैं अब समर स्लैम के अंदर WWE किन किन मैचों को प्लान कर रही है। इसके ऊपर रेसलिंग ब्लॉग्स ने एक ट्वीट किया है जिसको आप देख सकते हो, जिसमें पहला मैच है एलए नाइट वर्सेस थियरी के बीच में यूएस टाइटल के लिए, दूसरा है रोमन रेंस वर्सेस जे ऊसो के बीच में अनडिस्प्यूटेड टाइटल के लिए, एंड तीसरा Asuka versus Bianca versus Charlotte Flair के बीच में, ये भी टाइटल के लिए ही होने वाला है। एंड लास्ट कार्मेलो जो कि एनएक्सटी से बिलोंग करते हैं वो अपनी एनएक्सटी टाइटल को डिफेंड करेंगे समर स्लैम के अंदर। इसके अलावा ऑस्टिन थियरी वर्सेस शेमस के बीच में भी मैच प्लान किया जा सकता है यूएस टाइटल के लिए। और ये चीज़ तो मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि समर स्लैम के अंदर चांसेस हैं कि ऑस्टिन थियरी अपनी यूएस टाइटल को हार जाएं। अब बात करते हैं समर स्लैम के अंदर रिटर्न्स को लेकर। तो भाई अकॉर्डिंग टू मल्टीपल सोर्सेज हमें Bray Wyatt का रिटर्न देखने को मिल सकता है समर स्लैम में, जो कि WWE अभी से टीज करना स्टार्ट कर देगी। एंड Randy Orton का भी हमें रिटर्न देखने को मिल सकता है समर स्लैम के अंदर। इसके अलावा बिग ई हैं और Bray Wyatt जब भी रिटर्न करेंगे वो अपनी अंकल हाउडी वाली स्टोरी लाइन से ही कंटिन्यू करने वाले हैं। तो यार आप लोग बताओ समर स्लैम के अंदर आप किन सुपरस्टार्स के रिटर्न के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो, कमेंट में जरूर बताना। बाकी वीडियो अगर तुम लोग को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना WWE की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए।